तो स्वागत है अपने YouTube channel CAREER TAK पे। मैं हूं आयुष और आज हम बात करेंगे फाइनल टॉपिक के ऊपर, यानी कि CUET जो PG के एग्ज़ाम हुआ इस बार, उस पर फाइनल टॉपिक पे बात करेंगे कि इसका कट ऑफ क्या रहने वाला है। तो ये जो है ज़्यादा वीडियो बेनिफिशियल उनके लिए होगा जिनका मार्क्स लो आया है या फिर वेरी लो आया है, यानी कि जिनका मार्क्स डेढ़ सौ से नीचे है। दो सौ वाले भी कहीं ना कहीं एडमिशन पा लेंगे सेंट्रल University में, लेकिन बहुत सारे बच्चों को ये तकलीफ आ रही है कि जिनका स्कोर डेढ़ सौ से नीचे है या सौ से नीचे है, पचास साठ ऐसे स्कोर है, उनका कहाँ पे एडमिशन होगा। तो आपको बता दें कि बहुत सारी ऐसी University है जहाँ पे जगह जो है खाली रह जाती है और वहाँ पे स्पॉट एडमिशन कराना पड़ता है। तो यहाँ पे वहीं पे हम बात करेंगे इसी टॉपिक के ऊपर कि आगे क्या रहने वाला है इसका कट ऑफ और कौन से स्टूडेंट किस University में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं आंध्र स्टेट वाइज है University, आंध्र प्रदेश हो गया। आंध्र प्रदेश में आपका सेंट्रल University ऑफ आंध्र प्रदेश जो कि एक अच्छी University है, लेकिन यहाँ पे इसका जो कट ऑफ जाता है थोड़ा लो जाता है, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आप करा सकते हैं। उसके बाद है central university of central tribal university जो कि इसी का एक अंग माना जाता है आंध्र प्रदेश का सेंट्रल University का। तो यहाँ पे आप एडमिशन करा सकते हैं। इसमें जो है एमबीए का लगभग बीस सीटें हैं अवेलेबल, तो यहाँ पे भी आप एडमिशन करा सकते हैं, यहाँ पर भी लो कट ऑफ जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे अरुणाचल प्रदेश के ऊपर। तो अरुणाचल प्रदेश में है एक ही सेंट्रल University, वो है राजीव गांधी University. तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एडमिशन करा सकते हैं, लेकिन इस, इसमें जो है कम स्कोर वाला मुझे नहीं लगता है कि जिनका पचास साठ मार्क्स आया उनका एडमिशन यहाँ पे हो, होगा। तो आप यहाँ पे एडमिशन अप्लाई नहीं करिएगा। वो डेढ़ सौ के रेंज में जिनका मार्क्स होगा डेढ़ सौ के दस बीस आगे या दस बीस पीछे कर लीजिए, मैं जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, तो उनके एडमिशन की यहाँ संभावना है। उसके बाद है आसाम, आसाम University आती है। आसाम University भी का भी जो कट ऑफ है वो लो जाता है, तो आसाम University हो गया आपका। तेजपुर University भी, इसका भी कट ऑफ लो जाता है। और बिहार में बहुत जितनी भी University है उस सब की कट ऑफ जो है वो डाउन जाती है। तो यहाँ पे central university of south Bihar को मैं नंबर वन रखूँगा, जिनको भी एडमिशन कराना है यहाँ पे करा सकते हैं। इसका कट ऑफ लो जाता है, किसी किसी सब्जेक्ट में माइनस में भी जाता है कट ऑफ यहाँ पे। उसके बाद है Mahatma Gandhi central university. Mahatma Gandhi central university जो कि ईस्ट चंपारण मोतिहारी में स्थित है, इसका भी कट ऑफ लो जाता है। और यहाँ पे भी आप एमबीए कर सकते हैं, लेकिन एमबीए का इसमें कोई प्लेसमेंट नहीं होता। और बीए और बीकॉम ये सब भी, भी कोर्स यहाँ पे अवेलेबल है, तो यहाँ पर भी आप एडमिशन करा सकते हैं। ये भी एक अच्छी University है, चूँकि सेंट्रल University है तो आपको फैसिलिटी अच्छी प्रोवाइड करेगी। उसके बाद नालंदा University यहाँ पे दिखा रहा है, लेकिन नालंदा University जो है आपको डायरेक्टली सेंट्रल सेंट्रल के तरफ से कंट्रोल नहीं किया जा सकता है, नहीं किया जाता है, इसलिए मैं इसको आउट रखूँगा। उसके बाद राजेंद्र प्रसाद एग्रीकल्चर University है, तो इसमें जिसको एडमिशन कराना है वो एग्रीकल्चर वाले हैं, वो अपना एडमिशन करा सकते हैं। उसके बाद छत्तीसगढ़ में है गुरु घसीटदास विश्वविद्यालय, तो यहाँ पे भी कट ऑफ जो है वो लो जाता है, यहाँ पे भी आप एडमिशन करा सकते हैं, लेकिन बहुत लो नहीं जाता है यहाँ पे कट ऑफ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एडमिशन करा सकते हैं। उसके बाद दिल्ली की बात करें तो इग्नू को आप हटा दीजिए, इग्नू में तो डायरेक्ट भी एडमिशन होता है। ये आपका जामिया में हाई कट ऑफ जाता है, किसी किसी सब्जेक्ट का जो कट ऑफ है वो लो जाता है, जैसे कि फॉरेन सब्जेक्ट हो गया या फिर किसी लिटरेचर सब्जेक्ट का, इसमें जामिया में लो जाता है। उसके बाद J N U, J N U का कट ऑफ हाई जाता है। उसके बाद साउथ एशियन University हो गया, तो इसमें भी आप एडमिशन करा सकते हैं जिनका 200 के करीब मार्क्स आया हुआ है या, या फिर आपका 170-80 के करीब में है। उसके बाद डी यू आता है, दिल्ली University, इसमें कट ऑफ हाई रहता है, इसका कट ऑफ हाई जाता है। दिल्ली University में भी जो कुछ सब्जेक्ट है उसका कट ऑफ लो जाता है, यानी 100 से भी नीचे जाता है S C S T category के लिए। उसके बाद यहाँ पे है लाल बहादुर शास्त्री, तो इसमें संस्कृत University है, इसमें भी आप एडमिशन करा सकते हैं, इसका कट ऑफ भी है हाई नहीं जाता है ज़्यादा। उसके बाद सेंट्रल संस्कृत University है, सेंट्रल संस्कृत University में भी आप एडमिशन करा सकते हैं, अगर आपका मार्क्स डेढ़ सौ प्लस है तो आप अप्लाई इसमें ज़रूर करिए। उसके बाद गुजरात में आते हैं, गुजरात में है एक सेंट्रल University ऑफ गुजरात, तो इसमें आप एडमिशन कराइए, लेकिन इसमें कट ऑफ जाएगा हाई इस बार। इसमें आप वही अनुमान 180 प्लस जिनका होगा उसका एडमिशन की चांसेस ज़्यादा बनती है, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ। उसके बाद इसमें है central university of Haryana. Central university of Haryana बहुत सारे बच्चों को इसमें है नज़र टिकाए हैं, क्योंकि इसके पहले जो है कट ऑफ गया था तो उसमें बहुत लो कट ऑफ गया हुआ था, यानी उसका कट ऑफ रेंज जो था आप मिला अनुमान लगाइए कि 50-60 के रेंज में भी गया है, जो कि एक ठीक ठाक University है सेंट्रल University ऑफ हरियाणा। और इस बार जो है बहुत सारे बच्चे इसमें रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, तो इसमें आप देख लीजिएगा। फिर भी अनुमानित स्कोर इसका बता दें तो आप करीब 120 के आसपास में जिनका मार्क्स आया हुआ है वो वो रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, एडमिशन होने की आपके भी संभावना रहेगी इसमें। उसके बाद है हिमाचल प्रदेश की, Himachal Pradesh central university of Himachal Pradesh है, तो इसका कट ऑफ लो जाता है, इसमें भी आप एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जम्मू और कश्मीर में देखें तो सेंट्रल University ऑफ जम्मू इसका कट ऑफ लो जाता है, इसमें भी आप एडमिशन करा सकते हैं, इसमें आप एमबीए जैसी कोशिश कर सकते हैं, अवेलेबल है एमबीए जैसी कोशिश, और इसका प्लेसमेंट भी देता है। उसका सेंट्रल University ऑफ कश्मीर, इसका cut off central university of Jammu के मुकाबले और कम रहता है। तो जिन बच्चों को लगता है कि मेरा एडमिशन कहीं नहीं होगा, तो जिनका मार्क्स अगर बिल्कुल बहुत कम है तो आप ये दोनों University में अप्लाई करिए, क्योंकि बहुत कम रजिस-, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होगा, क्योंकि एक तो आपका प्लेस भी एकदम दूसरे साइड की तरफ जा रहा है और वहाँ का जो एटमॉस्फेयर है, जो क्लाइमेट है, वो बहुत सारे बच्चों को सूट नहीं करता, इसलिए बहुत कम ही बच्चे यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करेंगे। और उम्मीद है कि आपको कोई अच्छी कोर्सेज में एडमिशन मिल जाएगी जम्मू और कश्मीर में। उसके बाद झारखंड है, सेंट्रल University ऑफ झारखंड। तो सेंट्रल University ऑफ झारखंड का जो है कट ऑफ इस बार हाई रहने वाला है। इसके पहले भी जो है कट ऑफ आपका करीब 160 प्लस ही था जनरल कैटेगरी के लिए, लेकिन फिर भी देखिए चांसेस बन रहे हैं। और एस सी एस टी के लिए तो 70-80 में भी बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल थे यहाँ पे, उनका कट ऑफ लो गया हुआ था, लेकिन फिर भी यहाँ पे जिसका 150 प्लस है वो यहाँ पे अप्लाई करिएगा, आपकी चांसेस ज़रूर बनेंगे। लेकिन कम वाले भी अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसके बाद Karnataka, central university of Karnataka, इसका भी कट ऑफ लो जाता है। केरला का भी कट ऑफ लो जाता है। उसके बाद लद्दाख में भाई सिंधु सेंट्रल University, इसका भी कट ऑफ लो जाता है, लेकिन लोकेशन वाइज जो है बहुत सारे बच्चे यहाँ पे नहीं जा पाते हैं, तो इसका भी कट ऑफ लो रहता है तीनों University का, आप यहाँ पे देख सकते हैं, जा सकते हैं वहाँ पे। उसके बाद जो है मध्य प्रदेश की तरफ जाते हैं। मध्य प्रदेश में आपका डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, इसका भी कट ऑफ उतना हाई नहीं जाता है, तो यहाँ पे आप एडमिशन करा सकते हैं। और उसके बाद जो है आपका Indira Gandhi national tribal university, इसमें भी आप एडमिशन के लिए देख सकते हैं, इसका भी कट ऑफ लो जाता है। उसके बाद महाराष्ट्र है, तो इस बार जो है महाराष्ट्र में महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदू हिंदी विश्वविद्यालय है आपका सेंट्रल University, तो इसका कट ऑफ जो है वो आपका 150 प्लस रहने वाला है इस बार। उसके बाद मणिपुर में सेंट्रल एग्रीकल्चर University, एग्रीकल्चर वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मणिपुर University का कट ऑफ लो रहता है। नेशनल स्पोर्ट University, तो इसको, इस University के बारे में विशेष जानकारी नहीं मिला है अभी। उसके बाद मेघालय में आते हैं, तो मेघालय में नेहरू है, नेहरू का प्लेसमेंट भी अच्छा है और कॉलेज भी बढ़िया है, इसका कट ऑफ भी ज़्यादा हाई नहीं रहता है, लेकिन क्योंकि उसका लोकेशन जो है बहुत सारे बच्चे लोकेशन वाइज प्रेफर नहीं कर पाते हैं, तो आप देख सकते हैं वहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं जिनका कम मार्क्स आया हुआ है। उसके बाद है नागालैंड में नागालैंड University है, नागालैंड University का भी जो कट ऑफ है वो लो जाता है और वो पूरी बहुत सारी कोशिश कराते हैं, लेकिन कुछ कोर्सेज जो है जो कि हाई डिमांड है वो इनके अंतर्गत नहीं चलता। उसके बाद उड़ीसा है, सेंट्रल University ऑफ उड़ीसा, इनका कट ऑफ भी लो जाता है। पौंडीचेरी का कट ऑफ इस बार हाई जाने वाला है, जिनका भी 200 प्लस है या फिर 180 प्लस है वो इसमें अप्लाई आप करिएगा, वरना आपका पैसा बिल्कुल बर्बाद होने वाला है इसमें। उसके बाद पंजाब की बात करें, इसका भी कट ऑफ हाई जाने वाला है इस बार, यानी एक सौ पचास ही, एक सौ पचास प्लस ही रहेगा जनरल कैटेगरी वाले के लिए। उसके बाद राजस्थान, राजस्थान वाले में भी आप अप्लाई करना चाहें तो कर दे, लेकिन 150 प्लस ही इसका भी है कट ऑफ रहने वाला है।
सिक्किम University की बात करें तो सिक्किम University कुछ बढ़िया University में नहीं आती है, लेकिन इसका भी कट ऑफ ज़्यादा हाई नहीं जाता है, इसका भी कट ऑफ लो रहता है, इसमें भी आप एडमिशन करा सकते हैं। सेंट्रल University ऑफ तमिलनाडु, इसमें अगर आप रिसर्च ये सब रिसर्च वाली सब्जेक्ट लेते हैं तो उसका कट ऑफ थोड़ा हाई जाता है। बाकी इसके में भी बहुत सारी जो सब्जेक्ट है उनके कट ऑफ जो है कोर्सेज के लिए उनका कट ऑफ लो रहता है। उसके बाद है तेलंगाना। तेलंगाना में भी आपका सेंट्रल University ऑफ हैदराबाद जो है, University ऑफ हैदराबाद, इसका कट ऑफ हाई रहने वाला है। और इसमें जो है प्रोसेस बहुत सारे होते हैं, जैसे कि आपका कट ऑफ क्लियर करना पड़ता है, उसके बाद आपको ग्रुप डिस्कशन कराएंगे, उसके बाद आपको पर्सनल इंटरव्यू लेंगे, इसके बाद आपका फाइनल कट ऑफ तैयार करेंगे, उसके बाद जो है आप इस University में आप एडमिशन ले सकते हैं। काफ़ी बढ़िया University है और इसका कट ऑफ भी जो है और आपका 200 प्लस रहने वाला है। जिनका मार्क्स आया होगा 200 प्लस मार्क्स, वो इसमें रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अब इसमें 120, 150 वाले कराएंगे तो इनका पैसा डूबने का पूरी चांसेस है। उसके बाद यहाँ पे त्रिपुरा University है। त्रिपुरा University भी इनका भी कट ऑफ लो जाता है। उत्तराखंड में अगर आप देखें तो उत्तराखंड वाली University में भी इनका कट ऑफ लो जाता है। उसके बाद अलीगढ़ मुस्लिम University, इसका कट ऑफ हाई रहने वाला है। Baba Saheb Bhimrao Ambedkar University cut off high रहने वाला है। bhu का कट ऑफ हाई रहेगा। University ऑफ इलाहाबाद का कट ऑफ हाई रहेगा। इसमें 160 प्लस जिसका है या फिर इसके रेंज में है तो इसमें आप कर सकते हैं। बाबा, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर University और सेंट्रल University ऑफ इलाहाबाद में। राजीव गांधी नेशनल University का भी कट ऑफ जो है ज़्यादा हाई नहीं रहेगा, उसका भी एक सौ प्लस, एक सौ पचास प्लस जिसका रहेगा वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Rani Lakshmibai central agriculture university, agriculture वाले अप्लाई करेंगे इसमें। विश्व भारती University जो है आपका वेस्ट बंगाल में स्थित है, उसका भी कट ऑफ जो है ज़्यादा हाई नहीं रहेगा, उसका कट ऑफ भी लो रहता है, यानी 120 से लेकर 180 के करीब में जिनका जिनका मार्क्स आया हुआ है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बहुत सारी जो University है जो कि स्टेट University में ना आकर सेंट्रल University में आ रही है और वो जो है अंडर प्रीव्यू किया गया है किसके अंदर, जैसे कि नालंदा University हो गया, वो आपका एक्सटर्नल अफेयर के अंदर जो है देखा जाता है। और राजेंद्र प्रसाद एग्रीकल्चर University जो हो गया वो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंतर्गत आते हैं, उनको देखा जाता है वहाँ पे। उसके बाद ऐसी बहुत जैसे कि गति शक्ति विश्वविद्यालय हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंतर्गत ये रन करते हैं। मणिपुर में सेंट्रल एग्रीकल्चर University हो गया, ये भी मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा ही रन करते हैं। तो बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटियाँ हैं जहाँ पे आप एडमिशन कर सकते हैं। फाइनल में आपको बता दूं कि अगर आप नॉर्थ ईस्ट साइड की तरफ अगर आप अप्लाई करते हैं, जिनका मार्क्स की बिल्कुल भी कम है, जिनका मार्क्स 50 से लेकर और 150 के बीच में है, तो आप जो है नॉर्थ ईस्ट साइड में एडमिशन कर सक रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, जनरल वाले की बात कर रहे हैं। और आप कम से कम प्रयास करिएगा कि मैं 10 University में कम से कम रजिस्ट्रेशन कराऊं, ताकि जो है आपका एडमिशन का जो सिक्योरिटी लेवल है वो एकदम सिक्योर हो जाए और चांसेस ज़्यादा बन जाए आपको एडमिशन लेने का। वैसे आपको नंबर वन पे मैं बोलूँगा जैसे कि नहीं हो गया जम्मू कश्मीर सेंट्रल University हो गया, वैसे ही आप केरला देख लीजिए आपका, और आगे आंध्र प्रदेश हो गया ट्राइबल University, या फिर ऐसे central university of Andhra Pradesh, south Bihar university हो गया, ये सब University में आप अप्लाई करिए, बहुत सारी चांसेस बनती है आपकी एडमिशन हो जाए।